तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स स्वागत है आपका मैं इस चैनल पे जिसका नाम है pearl engineering. फ्रेंड्स मैं इस चैनल पे इलेक्ट्रिकल और सीसीटीवी कैमरे से रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ। तो फ्रेंड्स जैसा कि पिक्चर देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज का वीडियो क्या होने वाला है। फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम compressor के starter के कनेक्शन के बारे में समझेंगे। compressor में एक pressure switch होता है, उस pressure switch के थ्रू हम starter connection करते हैं ताकि वो ऑटोमेटिक हमारा compressor स्टार्ट और ऑटोमेटिकली ऑफ हो सके प्रेशर के हिसाब से। तो आज के वीडियो में फ्रेंड्स इस starter connection भी समझेंगे और इस प्रेशर का जो सेटिंग होता है वो कैसे करते हैं, कितने पे बंद करना और कितने प्रेशर पे चालू करना है, ये सेटिंग कैसे करते हैं ये भी आज सिखाऊंगा फ्रेंड्स। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए तभी समझ पाएंगे। तो सबसे पहले समझते हैं इसमें starter जो लगा रहता है। तो फ्रेंड्स ये आप देख पा रहे हैं कि ये एक starter लगा हुआ है। तो starter ऐसा होगा फ्रेंड्स जो पिक्चर में दिखा हुआ मैंने। उसके अलावा आप देख रहे हैं फ्रेंड्स एक pressure switch है। pressure switch भी आप ये देखिए, ये pressure switch है, इसको अंदर से खोलते हैं तो ऐसा दिखेगा pressure switch. और उसके अलावा फ्रेंड्स ये हमारा जो प्रेशर का इंडिकेशन जो है ये इस, इस प्रेशर मीटर में देख सकते हैं कि कितनी प्रेशर किस समय है। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो शुरू करते हैं और बारी बारी से समझते हैं। starter को सबसे पहले समझेंगे, फिर उसके प्रेशर की सेटिंग कैसे करते हैं वो समझेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारा एक starter है जो आपको दिखा रहा हूँ। इस टाइप का starter यूज होता है हमारा compressor के साथ। तो फ्रेंड्स पहले थोड़ी सी इसकी wiring डायग्राम को समझ लेते हैं कि इस starter की wiring कैसे करते हैं। बाद में समझाऊंगा कि इसमें इस starter को pressure switch के साथ कैसे कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं यहाँ पे कि हम यहाँ पे थ्री फेज सप्लाई को सबसे पहले थर्मल ओवरलोड रिले को दिया हमने। थर्मल ओवरलोड रिले से होते हुए contactor पे गया और contactor से सीधे हमें मोटर पे सप्लाई दे दिया हुआ है। तो यहाँ पे कनेक्शन दिखाया नहीं मैंने। यहाँ पे देखिए सबसे टॉप पे तीन पॉइंट होते हैं, यहाँ पे phase direct three phase supply देना और नीचे के ये तीन पॉइंट देख रहे हैं यहाँ से सीधे हमें मोटर को थ्री फेज सप्लाई दे देना है। फ्रेंड्स अब इसके control wiring को थोड़ा समझते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स एक फेज कॉयल को, ये देखिए ये हमारा कॉयल है, तो ये 440 वोल्ट का कॉयल है फ्रेंड्स। तो एक फेज कॉयल को डायरेक्ट दे दिया हमने, देखिए ये आर फेज और बी फेज को है सबसे पहले हमने रिले के एनओ पे दिया और एनओ के दूसरे पॉइंट से सीधे एनसी के एक पॉइंट पे लूप कर दिया और एनसी के दूसरे पॉइंट से सीधे कॉयल पे दे दिया। और होल्ड के लिए एनओ का जो दूसरा पॉइंट है वहाँ से नीचे वाले जो कॉन्टैक्ट है इससे येलो कलर का ये जो वायर छोटा सा देख रहे हैं ये हमने लूप किया हुआ है ये होल्डिंग करने के लिए, जैसा कि ड्राइंग में आपको दिख रहा है होल्ड कैसे किया हुआ फ्रेंड्स। तो इस तरीके से इसकी control wiring है। तो फ्रेंड्स अब हम इसके pressure switch को देखते हैं।
तो फ्रेंड्स ये हमारा pressure switch है, इसमें आप देख पा रहे हैं कि थ्री कॉन्टेक्ट हैं जो कि एनओ और एनसी दोनों हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये कवर हटाने के बाद ये आप ऐसे कॉन्टेक्ट देखते हैं। तो फ्रेंड्स इसमें हम अपने थ्री फेज का कनेक्शन भी कर सकते हैं, मतलब इसमें थ्री फेज जो सप्लाई होगा सीधे हम इसमें डाल के और मोटर को यहाँ से दे सकते हैं सप्लाई, जिससे क्या होगा कि जब ये pressure switch हमारा क्लोज होगा तो ही हमारा मोटर ऑन होगा। तो इस तरीके से थ्री फेज सप्लाई का भी इससे कनेक्शन दे सकते हैं, या तो सिर्फ कंट्रोलिंग के इसको यूज कर सकते हैं इसके सिंगल पॉइंट को यूज करके। तो केवल हम आज यहाँ पे सिंगल पॉइंट को यूज करके control wiring करके दिखाऊंगा इसमें। तो फ्रेंड्स अब हम समझते हैं कि इसके starter में क्या-क्या चेंजेस करने हैं wiring में और इसका कनेक्शन कैसे करना है अपने pressure switch के साथ। तो सबसे पहले आप देख पा रहे हैं ड्राइंग में दिखा रहा हूँ आपको। ड्राइंग में देखिए ये होल्ड का जो वायर है इसको हमें हटा देना, क्रॉस किया हुआ मैंने, ये छोटा सा जो वायर येलो कलर का दिख रहा है नीचे सा, इसको हमें हटा देना है, ये वायर को रिमूव कर देना है। उसके अलावा फ्रेंड्स एनओ के जी जो दोनों पॉइंट्स हैं, इन दोनों पॉइंट से दो वायर उठाने हैं हमें और pressure switch का जो दो पॉइंट बताया था वहाँ पे हमें कनेक्ट कर देना है। अभी आपको प्रैक्टिकली दिखाता हूँ इसको। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने होल्ड का वायर जो यहाँ पे छोटा सा था वो निकाल दिया है और यहाँ से दोनों एनओ के दो पॉइंट से वायर दो उठाए हमने और सीधे इन दोनों वायर को उठा के अपने pressure switch के इन दोनों पॉइंट पे डाल दिया है। तो इस तरीके से इसकी wiring कंप्लीट हो जाती है फ्रेंड्स। और पुराने जितने भी control wiring है वो सब वैसे ही सेम वैसे ही रखने हैं और कोई भी चेंजेस नहीं करना है फ्रेंड्स उसमें। और फ्रेंड्स यहाँ पे आर वाई बी हमारा थ्री फेज इनपुट सप्लाई है और इस तीन पॉइंट से हमें मोटर को थ्री फेज सप्लाई दिया है फ्रेंड्स। अब फ्रेंड्स समझते हैं कि इसके प्रेशर की सेटिंग कैसे करते हैं इसके pressure switch में। तो फ्रेंड्स आप इसमें देख पा रहे हैं कि यहाँ पे एक छोटा सा नट है, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव लिखा हुआ है। तो फ्रेंड्स इसी नट को हम टाइट और लूज करके प्रेशर की सेटिंग कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसको सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसको टाइट करके ये जो ब्लैक वाला हमारा लगा हुआ है कॉन्टेक्ट इसके लेवल में ले लेना है। तो फ्रेंड्स ये नट टाइट करने से ये जो अभी हमने सेटिंग किया है तो उससे एक लिमिट सेट हुआ है फ्रेंड्स। जैसे मान लो अभी लिमिट जो हमने सेट किया वो पाँच के जी से सात के जी प्रेशर का लिमिट सेट हो गया, मतलब कि पाँच के जी से कम हो तो हमारा compressor ऑन हो जाए और सात के जी जैसे पहुँचे हमारा प्रेशर तो हमारा compressor बंद हो जाए। तो जैसे अब हम थ्री फेज पावर देंगे अपने starter को, अगर हमारा पाँच के जी से प्रेशर कम हो, होगा तो ये हमारा स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। और जैसे सात के जी पे हमारा प्रेशर पहुंचेगा तो ये बंद हो जाएगा फ्रेंड्स। तो लेकिन अगर हमें सेटिंग चेंज करनी है तो क्या करना है, तो फ्रेंड्स हमें क्या करना है, ये जो हमारा नट है इसको टाइट और लूज करके ये सेटिंग कर सकते हैं। तो ये बताता हूँ। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हमें समझना है कि हमारा जो नट टाइट करने से क्या होता है और लूज करने से क्या होता है। तो सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि अगर हम ये नट को टाइट करेंगे तो प्रेशर की जो हमारी लिमिट है वो बढ़ेगी। जैसे मान लो जो बंद करने की लिमिट है हमने सात अभी रखा है। अगर इसको टाइट करेंगे और तो ये सात से ज़्यादा हो जाएगा, आठ के जी तक चला जाएगा। अगर हम लूज करेंगे तो इसकी सेटिंग जो है ये डाउन होगी। जैसे अभी सात पे सेट है तो सात से घट के छः हो जाएगा, मतलब छः पे जाके बंद हो जाएगा। तो ये याद रखना है कि टाइट करने से प्रेशर लिमिट बढ़ेगा और लूज करने से प्रेशर लिमिट घटेगा। तो जैसे हमें अभी पाँच से सात की सेटिंग है और अभी हमें नहीं सात पे बंद नहीं करना है, आठ के जी जब हो जाए तो बंद करना है। तो फिर हमें इसको धीरे धीरे टाइट करेंगे और फिर इसको चालू करके चेक करेंगे कितने पे बंद होता है। तो फ्रेंड्स ये हमें मैनुअली ही करना पड़ेगा, थोड़ा थोड़ा टाइट करके और चेक करना पड़ेगा इसको कि कितने पे ये बंद हो रहा है। तो इस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये जो डिफरेंस होता है दो का डिफरेंस होता है, तो डिफरेंस को अगर हमें चेंज करना है तो ये छोटा सा आप स्क्रू जो यहाँ पे देख पा रहे हैं इसको टाइट और लूज करके हम इसके डिफरेंस को भी घटा बढ़ा सकते हैं। जैसे मान लो कि अभी दो का डिफरेंस है, सात पे बंद होता है और पाँच पे चालू हो जाता है, तो हम चाहें तो सात पे बंद करके और छः पे चालू कर सकते हैं। तो इस तरीके का हम इसके डिफरेंस को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं इस छोटे से स्क्रू की मदद से। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा कि अपने प्रेशर compressor में स्टार्टर का कनेक्शन कैसे करते हैं और उसके प्रेशर की भी सेटिंग कैसे करते हैं। फ्रेंड्स अगर कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा ऐसी और वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा फ्रेंड्स।